नमस्कार स्वागत है आपका दो बजी की पाँच बड़ी खबरों में देश का सबसे छोड़ा बुल्टिन लेकिन सब बड़ी खबरों से भरपूर तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज सबसे बड़ी खबरों की और शुरुआत करते हैं राजधानी दिल्ली के एरपोर् वो 360 एंगल पर घुम गया एक बड़ा हाथ सटल गया और कई आतरी घायल होने से बच गए रवी आपका रूप करते हैं क्या कुछ बड़ी खबार इस वक्त की इस वक्त की दूसरी बड़ी खबर है यह जो त्रिप्ति देसाई है जिन्होंने शन्नी मंदीर में और हाजी अली बड़ी ती जो समाजी कर्च करता है उन्होंने सबरीमाला मंदीर में जाने के लिए अपने जो विग्रेड पिग्रेड है उनकी मी भूमाता विग्रेड समाज महिलाओं के साथ जाने वाली थी लेकिन के रल सरकार ने उस पर रोक लगा दिये के अब है कि अभी ये बात हम अब तक आप मत आई हम उनको आदेश नहीं देंगे कि वो मंदीर में जाए तो वह उनका कहना है कि वह इंदजार करें जब सुप्रीम कोट का फैसला अगर पक्स में आ जाता है तो वैसे ही जाने के लिए अलाव हो जाएगा कोई सारी में जा सकती है तो इसलिए उन पर रोक फैसला क्लिए सब्सथा को कुछ भी कहना मुश्किल है तुर मिजनी सब्सक्रेंस के जटका लगा है जो प्लैणि चल रही थी सरकार ने साफ कर जा त्भी आप मंदिर नहीं जा सकती अलोग क्या कुछ ख़बर है बड़ी मेरे पास नोटबंदी से जुड़ी ख़वर है यह तो आप भी जानते हैं हमारे दर्शक भी जानते हैं कि नोटबंदी के बाद से जो पुराने नोट थे उनके कीमत कम हो गई थी जो पांस हो का नोट था वो साड़े चार सो में हो गया था ये खबरे हमने भी पड़ी थी खबर कुलका में दिखाने के लिए रखम चाहिए दरसल हुआ क्या था कि जो फरजी कमपनिया हैं इन्होंने नोटबंदी के बाद पहले मैं आपको यह बता दू कैश इन हैं होदा क्या है आफिस में रोजमर्रा के खर्चे के लिए जो नगत रखा जाता उसे कहते हैं कैश इन हैं तो न कैश इन हैं तो इसलिए अब यह पुराने नोटों को ऊची कीमत पे खरीद के कमिशन देखे जो है खरीद रही है ताकि यह अपने बैलेंच शीट में दिखा सके कि हमारे पास कैश इन है अब इतना है बहुत मज़्यदार खबर है दो बज़े की बड़ी खबर है और मज़्यदार खबर इसलिए है कि नोट बंदी के बाद चाहिक तरफ पुराने नोटों की कीमत कम हुई वहीं कोलकता में बिल्कुल उल्टा होता दिखाए दिखाए दिया यानि पुराने नोटों की कीमत पर अटकरे लगाई जाती है कि उनके लड़ाई हो रही है नहीं कुझ्वे में लेकिन अब लड़ाई का मुदा सामने आया है शिफपाल दुबारा जिस अखिलेश ने चिस MLA को भार निकाला था उसको वापस घर ले आया है उसको वापस टिकेट दिलाने की तयारी कर रहे है मैं आपको बताना जाओंगी अखिलेश यादव ने उनको भार निकाला था और ये कहा था कि हम इसे वापस नहीं लेंगे लेकिन शिफपाल यादव ने उनको दुवारा वार किया है पहले तो उन्होंने गड़बंदन खारिच किया फिर गाईतरी प्रज़ापती को रास् साफ हो जा और वो सीएम ना बन पाए चाचा भातीजी के बीच की जंग है चाहते हैं चाचा की अब की बार अगर सत्ता आए तो कमान उनके हाथ में सोभी जाए शिफपाल को सत्ता मिलनी चाहिए ये उनका कहना है लेकिन अखिलेश के हाथ से तुरब का इका फिसल जाए ख ब्स ये सामने आया कि मायवती लेकर चाहते हैं और अभी मायवती ने जिस पर प्रेस कॉन्फरिंस करके इस बात पर सफाई दिय है और मायावती नहीं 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 होई थी और वो अगस के आकेर में नूमबर तक उत्तर पर्देश में रही जिस कारण नहीं आ सके और अपने आकाउंट में पैसे जमन नहीं करा सके तो और दो Pourquoi Lewis तो है यह अचानत ही। प lottery पर हमला किया रगर नेका इतने ही मांडार एं तो पहले बी-ज़पी एक टना नोड़फा पैसा जमा हुई रहता है वो सामने लाएं उसके बाद उन까요 बिल्कुल बसपास सुप्रीमों मायावति का बीचीपी पर पलटवार और निशाने पर पीए मोधी कहा दया साफ कि आप भी देए एक एक पाई का हिसाब और जब तक नहीं देंगे साफ तब तक आप दूसरों पर उंगली नहीं उठा सकते मायावति की मोधी पर पलटवार नीलम क्या कुछ बड़ी खबर है गोरव अब जैसे पांसोर हजार के नोट जमा करने की लिमिट खता मोरिया टाइम लिमिट उसमें सिर्फ तीन दिन रह गए हैं तो खबर आ रही है कि अगर तीस तारिक के बाद किसी के पास पांसोर हजार के दस से जादा नोट मिलते हैं तो अन पे पतास जार तक जुर्मान esa या फिव जितनी राकम बरामत की गई जो से पांद मुना तक का जुर्मान लगा जा सकता है और ये भी खबर आ रही है कि इस पर बुध वार को फैसला लिया जा जा सकता है इस अधिए अधियादेश पर बुदवार को फैसला लिया जा स सब्सक्राइब आपको दो दो बजे की पांच बड़ी खबरों कर आया आपको बता देंगे अभी देरदन में पीए मोधी जलता को संबोधित कर रहे हैं चुनावी रेली के लिए पहुँच चुके हैं क्योंकि अगरे साल देर दुन में यानि पूरे उत्तराखंड में चुनाव होने हैं परपल की अपडेट्स के लिए आप हो रही वेबसाइट के साथ बने रही है हमरी वेबसाइट है www.hindi.coprapost.com तो फिलाल दो बजे की खबरों में बस इतना ही आप से लिए रहे हैं विदा नमस्कार